अज़कर साथियो बहुत-बहुत स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में आज हम देखने वाले हैं पोस्ट अपिस में अगर आपको FD रखना है यानि कि फिक्स डिपोसिट में पैसा रखना है एक साल, दो साल, तीन साल के लिए है तो कितना पैसा रखो के उसके उपर कि पांच लाग का विमा होता है उसके उपर होती है तो अमाउट होती है और कुछ होता है तो कोई रिस्पोंसिबिलिटी नहीं लेता है लेकिन फिए पोस्ट में आपको फाइदा है पोस्ट में आप चितनी मर्जी चाहे 10 लाग 20 लाग कितना भी पैसा रख सकते हो चलो देख यह 2 साल का 3 साल का 5 साल का रेट ओपिंटरेस चल रहा है आप देख सकते हो इसमें 6.6 है फिर 6.8 है 6.9 है 6.7 है फिर बात करते हैं पोस्ट अपिस में minimum FD आप कितने से रख सकते हो minimum FD आप 1000 से रख सकते हो maximum इनकी कोई लिमिट नहीं है और हम देखें अभी आगे तो कितने पैसे रख्षने पर आपको कितना मिलेगा सबसे पहले बात करें अगर आप 50,000 का इन्वेस्मेंट करते हो एक साल के लिए तो आपको यहां पर मिलेगा 53,300 रुपया अगर दो साल के लिए करते थे तो मिलेगा आपको 57,200 रुपया और 5 साल के लिए करोगे तो आपको मिलेगा 70,700 रुपया तो यह तो बात हो गई 15,000 की अगर आप FD 1,00,000 की करते हो तो यहाँ पर 1 साल के लिए आपको मिलेगा दो लाग 13500 और वही 2 साल के लिए करते हो तो 2,082,000 जितना आपको मिल जाएगा और 5 साल के लिए आप करते हो तो 2,182,900 और जितना आपको haters से मिल जाएगा फिर बात करते हैं अगर आप 5 साल की fd करोगे तो 1 साल के लिए आपको मिलेगा 5,你可以 3,800 सो और हम बात करें तो 2 साल के लिए 5. saxτο और 5 साल के लिये बात करें तो 7.7.30 इन रोसके सामने mm को सतरूं के लिए 10.67,000 टो साल के लिए 11.44,000 और 5 साल के लिए 14. кусड़ आजार तक आपको FD में आराम से मिल जाएगा तो दोस्तों आज ही आप पोस्ट ओपिस विजिट कीजिए और FD बनवा लिजिए क्योंकि काफी अच्छा इसके अंदर रिटन है जय हिन जय बारत